ओम शांति। गीता में भगवान उवाच है, ज्ञानी तो आत्मा का काम और क्रोध ये महाशत्रु। काम से जैसा अनेक एक्सीडेंट होते हैं, कितनों का जीवन बर्बाद होता है, वो हम देख रहे हैं आज दिन प्रतिदिन। वैसा ही क्रोध जो है, क्रोध भी कम नहीं है। क्रोध को अगन कहा जाता है। हमेशा कहा जाता कि क्रोध ये ऐसी अग्नि है जो घर में मटके का पानी भी सुखा देती है। अभी घर के मटके का पानी सुखाती है, अर्थात हमारे जीवन की सुख शांति को सुखा देती है, अर्थात खलास कर देती है। तो जो क्रोधी व्यक्ति होता है वो सामने वाले को अपनी बात मनवाने के लिए क्रोध करता। वो समझता है कि मैं क्रोध करूँगा तो ये मेरी बात को मानेगा, इसीलिए क्रोधी व्यक्ति आपे से बाहर हो जाता है। अर्थात ही जो इसकी हैसियत है, वास्तव में देखा जावे तो हम जो आत्माएं हैं, हमें हमारा स्वधर्म ही शांत स्वरूप है, उसको भूल करके वो क्रोध की अगन में जलता है और खुद बताता है कि मेरा क्रोध के कारण जी जल रहा है, मेरे दिल में आग लगी पड़ी है। ये ऐसी आग है क्रोध की जो उस व्यक्ति को भी जलाती है, क्रोध करने वाले को, और सामने वालों को भी जलाती है और घर के सुख शांति को भी जला देती। इससे अनेक अनेक नुकसान होते हैं। घर के परिवारों के परिवार खलास हो जाते, समाज में कितना नुकसान होता, देशों में कितने लड़ाई झगड़े होते हैं, ये हम लोग देख रहे हैं। अभी वैसा देखा जावे तो कोई जब भी आत्मा निकल जाती है, शरीर छोड़ता है, मरता है, तो उसको एक बार ही जलाया जाता है, चिता पर रखा जाता है। परंतु क्रोधी व्यक्ति जो है वो घड़ी घड़ी क्रोध की चिता पर खुद के दिल को जलाता रहता है और दुखी होता रहता है।
अभी जो खुद दुखी होगा वो जरूर क्या करेगा, दूसरे को भी दुखी करेगा ना। और फिर क्या बोलता है, मैंने उसको बहुत अच्छा मज़ा चखा दिया, मैंने उसका दिमाग ठिकाने के ऊपर लगा दिया। पर वो ये भूल जाता है कि जो क्रोध कर रहा है उसका खुद का ही दिमाग ठिकाने पर नहीं है, इसीलिए वो आपे के बाहर हो गया है। और आपे के बाहर होकर के, खुद के कंट्रोल के बाहर होकर के उसको जो चाहिए वो बोलता है। उसको सुधबुद्धि नहीं होती है, ना स्व की सुधबुध होती है, ना कोई आसपास है उसका उसको ध्यान होता है, ना उसको परिस्थिति का ज्ञान होता है। वो दूसरे का दिमाग ठिकाने पर नहीं लगा सकता है, क्योंकि उसका खुद का ही दिमाग ठिकाने पर नहीं होता है। तो क्रोध करने से कोई बातें सुधरती नहीं हैं, परंतु बिगड़ती है। बच्चों के ऊपर क्रोध करेंगे तो वो बच्चे हमारा कहना नहीं मानेंगे, परंतु उनको भी क्रोध करने की ट्रेनिंग मिलेगी। तो इसीलिए हमें जितना हो सके उतना प्यार से और शांति से एक दो के साथ व्यवहार करना चाहिए। अभी ये जो क्रोध जो है, जिसको अगन कहा जाता है, वैसे इस क्रोध को भूत भी कहते हैं। आप देखेंगे जिस व्यक्ति को क्रोध आता है वो व्यक्ति कभी-कभी अपने कपड़े भी फाड़ना चालू कर देता है, इधर उधर वस्तुएं पड़ी होगी उसको फेंकना चालू कर देगा, बड़ा मुंह फाड़ फाड़ करके बोलना चालू कर देगा। तो जो भूतों को मानने वाले हैं ना, वो व्यक्ति कहते हैं कि जब भी भूत आता है तभी व्यक्ति ऐसा ही काम करता है। वो अपने कपड़े फाड़ेगा, अपना सिर पटकेगा, अनाप शनाप बोलना चालू कर देगा। तो वैसा ही ये भी जब क्रोध का भूत आता है तो उस व्यक्ति की ऐसी हालत हो जाती है। तो इसीलिए इस क्रोध भूत को परिवर्तन करने के लिए हमारे को क्रोध के बदले क्या करना है, परमात्मा पिता हम बच्चों को ये सिखाते हैं कि इस क्रोध की अग्नि के ऊपर आप ज्ञान का शीतल जल डालो। ये जो विकार है, ये जो संस्कार है, इसको परिवर्तन करने के लिए ज्ञान की और योग की बहुत ही आवश्यकता है। अगर इसके ऊपर शीतल ज्ञान का जल डाला जावे तो क्रोध अग्नि बुझ सकती है। और सदैव ये याद रखो कि हमारा पिता जो है, सर्व आत्माओं का पिता परमात्मा, वो शांति का सागर है, वो प्रेम का सागर है। तो परमात्मा पिता हम बच्चों को यही कहते हैं कि बच्चे क्रोध की अग्नि को बुझा करके प्रेम की गंगा बहा दो, प्रेम की ज्योति जगा दो। गायन करते हैं ना, ज्योत से ज्योत जगा के चलो, तो कौन सी ज्योत जगाओ? प्रेम की ज्योत जगाओ। आप सामने वाले को प्रेम देंगे और कोई भी बात उसको प्रेम से समझाएंगे तो वो आपकी बात को समझेगा, चाहे छोटे बच्चे होवे या बड़े होवे। आपके क्रोध से कोई डरने वाला नहीं है, परंतु और ही वो भी क्रोध करना सीख करके आपके ऊपर क्रोध करेंगे। तो जिसके कारण क्या है कि सारा वातावरण जो है वो गरम गरम हो जाएगा, क्योंकि अगन है गरम, अगन तो हमेशा क्या करती है, गर्माश फैलाती है। तो हम देखते हैं जहाँ पर कोई क्रोधी व्यक्ति होता है तो उसको जीवन में कभी भी शांति नहीं नसीब होती है, उसको शांति नहीं मिलती है, वो सदैव बेचारा जलता रहता है, खुद भी जलता है और औरों को भी जलाता है। तो परमात्मा पिता हम बच्चों को ये बताते हैं कि मैं जो नई दुनिया स्थापन कर रहा हूँ, जो फूलों का बगीचा है, तो आप भी उस फूलों के बगीचे में चलने के लिए आप औरों को सुख देना सीख जाओ, औरों को शांति देना सीख जाओ, संपूर्ण निर्विकारी बन जाओ और उस दुनिया में चलने के लिए आप लायक बन जाओ। वहाँ पर शेर और बकरी एक घाट पर पानी पीते हैं, हिंसक पशुओं में भी वहाँ पर प्यार होता है, वो हिंसा नहीं करते हैं। हम तो सभी एक ही पिता की संतान हैं, इसीलिए हमें हिंसा नहीं करनी है, क्योंकि क्रोध करना अर्थात सामने वाले को जैसा पत्थर मारना है, उसको अपशब्द बोलना माना उसके दिल को जैसी क्या गोली मारना है। तो ये हिंसा करने के बजाय अहिंसक बनो और सुख देना सीख जाओ, औरों को प्यार करना सीख जाओ, तो आपको भी सब प्यार करेंगे। और जो प्यार वाली दुनिया, परमात्मा नई दुनिया स्वर्ग, जिसको फूलों का बगीचा कहते हैं, देवता ही दुनिया है, उस दुनिया में जाने के लिए आप लायक बन सकेंगे। परमात्मा को आप क्रोध का दान दे दो। परमात्मा कहता है जो क्रोध का दान नहीं करता है वो ही वास्तव में नादान है, बेसमझ है। इसीलिए ज्ञान की समझ के द्वारा हम इस क्रोध अग्नि के ऊपर जरूर विजय प्राप्त कर सकते हैं।